हाय फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आप लोगों को aapkistudy YouTube channel में स्वागत करते हैं। आज हम लोग डिस्कस करेंगे circulatory system या blood circulatory system से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं, उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर देखते हैं। सबसे पहला है रक्त परिसंचरण तंत्र, blood circulatory system की खोज किसने की? फर्स्ट क्वेश्चन तो यही है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा लैंडस्टीनर विनर नहीं, लैंडस्टीनर और विनर ने क्या चीज की खोज की थी? आर एच फैक्टर की खोज की थी। अरस्तु को हम लोग बायोलॉजी का क्या बोलते हैं? फादर हम लोग मानते हैं, या फिर बोल सकते हो आप लोग जानते हो कि बायोलॉजी साइंस के फादर अरस्तु को मानते हैं। यहाँ पर जो है विलियम हार्वे इसका करेक्ट आंसर है। करेक्ट कौन है? तो आपका करेक्ट है विलियम हार्वे। विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण तंत्र या फिर बोल सकते हो blood circulatory system की खोज की है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ दो क्वेश्चन इसमें इस स्लाइड में दिया हुआ है, तो देखें, शुद्ध रक्त का प्रवाह हमारे शरीर में किसके द्वारा होता है? अब हम लोग blood circulatory system पढ़ चुके हैं, तो उसमें हम लोग देखे हैं कि शुद्ध रक्त का प्रवाह जो है हमारे शरीर में धमनी आर्टरीज के द्वारा होता है, जबकि अशुद्ध रक्त का प्रवाह जो होता है वो किसके द्वारा होता है? वेन, है ना। यानी जब यहाँ शुद्ध के जगह पर क्या आ जाता, अशुद्ध रक्त आ जाता, तो इसका आंसर क्या होता? आपका सीरा होता। फेफड़ा जो होता है हमारे नॉस्ट्रिल से फेफड़े में हवा जाता है और फिर वहां से हार्ट में पहुंचता है और हार्ट से फिर ब्लड का सर्कुलेशन होता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था वो क्या था? आर्टरीज था। तीसरा क्वेश्चन जो है, शुद्ध रक्त में किस गैस का प्रवाह हमारे शरीर में होता है? शुद्ध रक्त जो हमारे शरीर में हार्ट से कहाँ जाता है? बॉडी के अन्य पार्ट में जाता है, उसमें से ऑक्सीजन का प्रवाह होता है। किसका होता है? ऑक्सीजन का प्रवाह होता है। जबकि वही चीज अगर आप देखोगे जो अशुद्ध रक्त था, जो वेन से मतलब रक्त आता है हार्ट में, उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड का प्रवाह होता है। तो शुद्ध रक्त में किसका प्रवाह होता है? तो ऑक्सीजन का। जबकि अशुद्ध रक्त में कौन सा गैस का प्रवाह होता है? तो आपका सी ओ टू का प्रवाह होता है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ भी दो क्वेश्चन है। खुले परिसंचरण तंत्र या बोल सकते हो ओपन blood circulatory system में रक्त का प्रवाह किसके माध्यम से होता है? तो हम लोग पढ़े थे कि जो circulatory system होता है वो तीन तरह से है, ओपन है, क्लोज्ड है और मिक्स्ड है। तो अगर blood circulatory system में हम लोग ओपन में बात करें तो हम लोग देखते थे कि इसमें ना तो सिराएं थे और ना ही धमनी थी। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? डी। ना तो धमनी से होती है न, क्योंकि नस होता ही नहीं हो ना उसमें, ठीक है, ना ही सीरा के साथ होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यानी खुला परिसंचरण तंत्र यानी ओपन blood circulatory system का कौन सा उदाहरण है या कौन कौन उदाहरण है। अगर ये दिया जाए तो तिलचट्टा हो गया, प्रॉन हो गया, कीट एवं मकड़ी हो गया, इनमें से सभी। तो इसका आंसर जो होगा इनमें से सभी होगा। और भी कौन लेंगे? घोघा, है ना, ये भी जो होता है वो किसका एग्जाम्पल होता है? तो ये भी एग्जाम्पल है ओपन circulatory system का। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंद परिसंचरण तंत्र क्लोज circulatory system में रक्त का प्रवाह किसके माध्यम से होता है? तो हम लोग पढ़े थे कि क्लोज circulatory system में रक्त का प्रवाह जो होता है वो आर्टरीज और वेन के थ्रू होता है। आर्टरीज मोटा होता है जिसके थ्रू शुद्ध रक्त जाता है और वेन जो होता है वो थोड़ा पतला होता है और उसके थ्रू अशुद्ध रक्त आता है। तो यहाँ पर इसका आंसर जो हो जाएगा वो दोनों हो जाएगा। फिर है बंद परिसंचरण तंत्र यानी क्लोज्ड circulatory system का कौन-कौन सा उदाहरण हो सकते हैं? तो ह्यूमन बीइंग हो सकते हैं, केचुआ हो सकता है, और भी जीव जंतु हो सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर आपका कौन हो जाएगा? बोथ ए एंड बी। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है धमनी एवं शिराओं के अध्ययन को study of veins and arteries is called क्या कहलाता है? तो इसको हम लोग एंजियोलॉजी कहते हैं। क्या बोलते हैं? एंजियोलॉजी। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। किस विधि के माध्यम से धमनी एवं शिराओं की जांच की जाती है, यानी वो कौन सा मेथड है जिसके थ्रू हम लोग आर्टरीज और वेन के स्टडीज करते हैं या फिर उसके बारे में जांच करते हैं, टेस्ट करते हैं। तो इसको बोला जाता है एंजियोग्राफी। क्या है? एंजियोग्राफी। ये एक ऐसा मेथड है जिसमें से हम लोग वेन और आर्टरीज के अध्ययन करते हैं, उसकी टेस्ट करते हैं कि ब्लड सही से जा रहा है या फिर आ रहा है या नहीं हमारे हार्ट तक। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा उसको देखते हैं।
यदि धमनी या सीरा में रुकावट हो तो उसे दूर करने के लिए उसमें रिंग लगाया जाता है। मैं बोला ना कि अगर उसका सही से मतलब फ्लो नहीं हो रहा है तो उसमें से क्या करते हैं, रिंग्स लगाया जाता है। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम एंजियोप्लास्टी के नाम से जानते हैं। इस मतलब जो मेथड जो होता है इसको हम लोग एंजियोप्लास्टी ही के नाम से जानते हैं। ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था और हम लोग फिर इसके बाद में हार्ट्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you very much.